नमस्कार दोस्तों, आज शुरू करते हैं कार्तिक मास महात्म के चौदहवें दिन की कथा, अध्याय चौदह में। नंदीश्वर, गणेश और कार्तिकेय जी का जलंधर से युद्ध। नारद जी बोले, हे महाराज, वे दैत्य नंदीश्वर गणेश जी और स्वामी कार्तिकेय इत्यादि को देखकर द्वंद्व युद्ध के लिए दौड़े। कालनेमी नंदी से, शुंभ गणेश से और निशुंभ स्वामी कार्तिकेय के पास कवच धारण करके युद्ध के लिए वेग से आए। निशुंभ ने स्वामी कार्तिकेय के मोर के हृदय में पांच बाण मारे। वह मोर मूर्छित होकर भूमि पर गिर गया। क्रोधित हुए कार्तिकेय शक्ति को उठाना ही चाहते थे कि इतने में निशुंभ ने अपनी शक्ति से उनकी शक्ति को काट डाला। नंदीश्वर ने सहस्त्रों बाणों से कालनेमी को बेंधकर सात बाणों से उनका घोड़ा, पताका, धनुष और सारथी को काट दिया। तब कालनेमी ने भी क्रोध करके नंदी के धनुष को काट दिया। तब नंदी ने कालनेमी की छाती में त्रिशूल मारा। ऐसे कालनेमी जिसका हृदय शूल से फट गया था, जिसके घोड़े मर चुके थे, सारथी भी मर गया था, उसने पर्वत खंडों की मार से नंदीश्वर को नीचे गिरा दिया। उसके पश्चात शुंभ अपने रथ पर, गणेश जी अपने मूषक पर बैठकर दोनों आपस में बाणों की वर्षा करते हुए लड़ने लगे। तब गणेश जी ने एक बाण शुंभ के हृदय में मारा और तीन बाण उसके सारथी के हृदय में मारकर उसे पृथ्वी पर गिरा दिया। फिर शुंभ भी कुपित होकर मूषक और गणेश जी के तीन बाण मारकर मेघ की तरह गरजने लगा। बाणों से घायल मूषक जब नहीं चल सका तब गणेश जी पैदल ही युद्ध करने लगे। फिर गणेश जी ने फरसा मारकर शुंभ को पृथ्वी पर गिरा दिया और फिर मूषक पर बैठ गए। तत्पश्चात कालनेमी और निशुंभ दोनों ने मिलकर बाणों से गणेश जी को मारने का प्रयास किया। उस समय ऐसा लगता था मानो कोई मनुष्य अंकुश से हाथी को मार रहा हो। तब महाबली वीरभद्र गणेश जी को पीड़ित देखकर करोड़ों भूतों और कुष्मांड, भैरव, बेताल, योगिनीगण और पिशाच आदि के साथ दौड़कर आए। तब किलकिला शब्द और सिंह जैसी गर्जना से पृथ्वी कांपने लगी। वे दौड़ दौड़ कर दैत्यों को खाते और संग्राम भूमि में उछल कूद मचा रहे थे।
नंदीश्वर और स्वामी कार्तिकेय स्वस्थ होकर सावधानी से संग्राम में अपने बाणों से दैत्य को मारने लगे। छिन्न भिन्न मरी हुई तथा शिवजी के गणों से खाई हुई दैत्यों की सेना व्याकुल और उदास हो गई। तब वीर जलंधर अपनी सेना को मरती हुई वह छिन्न भिन्न होती हुई देखकर बड़ी ध्वजा वाले रथ में बैठकर समर भूमि में शिवगणों के सम्मुख आया। दोनों तरफ से हाथी, घोड़े, शंख, भेरी आदि के शब्द सिंहनाद की भांति होने लगे। जलंधर के बाणों से पृथ्वी इस तरह ढक गई जैसे आकाश कोहरे से ढक जाता है। जलंधर ने पांच बाण गणेश जी के, नौ बाण नंदी जी के और बीस बाण वीरभद्र को मारकर आप मेघ की तरह गरजने लगा। तब कार्तिकेय ने एक शक्ति दैत्य के मारी, जिसके प्रहार से दैत्य का चित्त व्याकुल हो गया और वह घूमने लगा। फिर जलंधर ने क्रोध में आकर गदा लेकर स्वामी कार्तिकेय के मारी। गदा के लगने से वे भूमि पर गिर पड़े। इस तरह उसने नंदी को भी पृथ्वी पर गिरा दिया। तब गणेश जी ने क्रोध करके अपने फरसे से उसकी गदा काट डाली। वीरभद्र ने तीन बाण दैत्य के मारे और सात बाणों से उसके रथ को चूर्ण कर घोड़े को मार गिराया। तब ध्वजा, धनुष और छत्र काट दिए। फिर दैत्यराज ने अपनी भयंकर शक्ति गणेश जी के ऊपर चलाई और उनको भूमि पर गिरा दिया। तत्पश्चात वह दूसरे रथ में बैठकर वीरभद्र के पास आया। सूर्य के समान तेज वाले वे दोनों महावीर आपस में लड़ने लगे। वीरभद्र ने अपने बाणों से उसके रथ के घोड़े मारकर गिरा दिए और धनुष काट डाले। यह देखकर जलंधर परिघ लेकर मारने को दौड़ा। नारद जी बोले, उस दैत्य ने वह परिघ वीरभद्र के मस्तक पर दे मारा, जिससे वीरभद्र मस्तक के फूटने से लहू गिराता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा। श्री कार्तिक मास महात्म चतुर्दश अध्याय संपूर्ण।